नमस्का दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त संजीब उसाइन आज लेके आए हूँ मैं आपको राजपु रोड की पोश लोकालेटी कालीदास रोड के बिलकुल एग्जवाइन नैश्विले रोड पे जहां मैं आपको दिखाने वाला हूँ 304 गज का डूपलेक्स विला दोस् अबकाशिचे आपको Kuna Living Room, Drying Room और दो बेड्रूम मिलते हैं उपर दो बेड्रूम है Living Room है और व्यू चट से आपको पूरे शेहर का तो मिलता ही है साथी साथ आपको बिलकुल लिःद का भी मिलता है दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पताया ओनर ने ये घर अपने खुद के लिए बनाया है, इसका मतलब हुआ कि कंसक्षिन क्वालिटी में कोई कॉम्परमाइज नहीं किया दिया है, जो घर है इसमें खुला बड़ा स्पेशेस आपको किछन मिलता है, बड़े खुले चार बेडरूम्स मिलते हैं, लिविंग रूम मिलता है, में रहते हैं, तो दोस्तों आईए हम आज का अपना वीडियो शुरू करते हैं, तो आईए दोस्तों, और बहुत सुंदर सा जो एटर से साथ बनाया हुआ है, बहुत सुंदर सा एंटर करता है, हमें मिलता है, खुला बड़ा स्पेशियस ग्राइं ग्रूप, साथी साथी है टाइनी ग्रूप, और ग्रूप, दोस्तों एक एंटरन स्केट की यहां भी है, आप हार से यहां अंदर आ सकते हैं, और यह लिविग रूप इस तरीके से बनाया गया है, अगर आपको पार्किंग एविया ज्यादा चलिए, तो आप यह बीच का मिडल मॉल हटा दे में, और यह बड़ा स्पेस आपको एक बड़ी गाड़ी के लिए, और यहां मिल जाएगा माई जी, मैं आपको पिचन की खाथा है, काफी बड़ा स्पेसियस की चंग है, अधे शित रहे है, जो कि एंटर करते ही, रेट की मिन निखाता है, तो आपको अपना फस रेट ने काथा निखाता है, बड़ा prosperous room है और बुद का अच्छा काम कियागिया यड देख सकते हैं इसमें आपको मिलता है attached washroom इसमें आपको मिलता है bed room के साथ एक attached washroom और utility है यह रहाइछ आपने 2nd bedroom तो बड़ा spacious room है आप देख सकते हैं कि आप बड़ा रूम है कि भी कैबिनेट साथ में लगा हुआ है साथी में आपको मिल्सदा है पाउडर रूम काफी बड़ा स्क्रीश है तो बहुत वाशुम अटेल है कि बड़िया गुल्फ का और एसस का यूस किया हुआ है बड़िया ग्रेनाइट की जो मार्वाल है शेश में लगा ही हुए है आप देख सकते हो इसकी थिकनेस और स्मूधनेस देख सकते हैं बहुत ही सुन्दा सूधिं कलर का यूस किया गया है स्पेशियस्ट वाइड विलकुल स्टेड है है दिखाता हूँ आपको अपना तीसा बैट हूँ देख सकते हैं बड़ा खुला स्पेशियस बैड रूम है प्योपी और कंसील लाइस का काम इसमें किया गया है साथ ही मिलता है आपको अटैच वश्वूब साथ हूँ आपको अपको अपकों यदूब कि यह हमारा फोर्थ पेड्रूम है जैसा कि आपने नीचे देखा काफी स्पीशियस रूम है इसमें भी आपको मिलता है एक अटैच वर्च्रूम पलस एक स्टोरिज है सुन्दर पी-ओ-पी का काम किया गया है आप देख सकते हैं बड़िया कैबिनेट का काम किया गया है और बैड जोकि डिजाइनर बैड है अपने वाल तक इसको पूरा वाल बैड बनाया हुगा है बिल्कुल वाल तक इसको इंटीनियर किया गया है तो दोस्तों आईए यह है अपना कॉर्डर रूम और साथ में इसमें है अटेच वर्ष रूम यह आपको श्टोरिज में मिलती है हुआ है दोस्तों उपर के फ्लोर में आपको मिलती है एक बालकनी जो कि यह काफी स्पीशियस है और बालकनी से पिर आपको अच्छा भी मिलता है अब मैं आपको ले चलता हूँ रूप पे और देखेंगे वहां से कैसा आसपास का नेवर हूट है और किस तरीके का नजारा चारो तरफ का मिलता है आई रूप को हमने दो तरफ पार्टिशन लिया हुआ है राइट लेफ दोनों साइट तो अभी हम लेफ साइट की तरफ आए है तो आप यहां का नजारा देख सकते हैं वो देखेंगे दोस्तों वो है मसूरी कि आपको गात रहा कि इसको हमने रूफ को दो तरफ पार्टिशन किया हुआ है लग साइट हमने देखा था यह हमारा राइट साइट हमने इसमें रूफ के उपर जो मम्ती है उसके उपर सोलर पैनल भी इंस्टॉल किया हुआ है तो दोस्तों मैंने आपको दिखाया 304 गज में बना हुआ यह बहुत सुंदर सा डुफलेक्स जो की नैश्विला रोड पे है नैश्विला रोड राजपूर रोड के बिलकुल नियर पड़ता है यहां से में राजपूर रोड हाडली एक से देड़ किलोमेटर की दूरी प होए है क्लॉक टावर आप सिर्फ मात्रिहां से 7-8 मिनट की ड्राइब पे क्लॉक टावर में अर्टन बजार पोस्ते हैं जैसा कि मैंने बोला यह हार्ट ऑफ दा सिटी है जो लोग दिल्ली एंसियर के लोग है जिनोंने नेचर में रहना है जिनको व्यू भी चाहिए और उ दोस्तों मैंने आपको दिखाया 4BHK का 304 गज में बना हुआ सुन्दर डुपलेक्स घर आशा करता हूँ आपको मेरा यह आज का वीडियो पसंद आएगा उमारे चैनल प्रोपर्टी एडिक्शन के साथ बने रहिए चैनल को लाइक सेर सब्स्राइब करते रहिए आपका आपना दोस्त, संजीम गुसाइब, मुश्कार!